हेलो दोस्तों यार कैसे आप सभी लोग। दोस्तों recently Bajaj Chetak 2901 electric scooter finally Bajaj company ने 96,000 में लॉन्च कर दी है, जो कि काफ़ी कस्टमर इसकी तरफ अट्रैक्टिव हो रहे हैं कि यार क्या ये इलेक्ट्रिक स्कूटर लेना चाहिए या कॉस्ट कटिंग किया है बजाज कंपनी ने, क्या इसके कुछ Highlight पॉइंट है, Positive पॉइंट क्या है इस इलेक्ट्रिक स्कूटर के, वो हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो Bajaj Chetak 2901 electric scooter का फर्स्ट Positive पॉइंट है वो इसकी प्राइसिंग। जी हाँ गाइस, ट्रस्टेड कंपनी की इलेक्ट्रिक स्कूटर की प्राइसिंग इतनी कम नहीं होती। 96,000 एक्स शोरूम प्राइस में बजाज कंपनी की तरफ से बेस्ट इलेक्ट्रिक स्कूटर आपको देखने को मिलने वाला है। फीचर्स के हिसाब से भी आपको ये बेस्ट होने वाली है। आप मुझे कमेंट करके बताओ अच्छी कंपनी की electric scooter under one lakh rupees में कौन सी आती है। सो आपको अंडर वन लाख रुपीज में ईवी चाहिए तो आपके लिए बेस्ट ऑप्शन हो सकता है बजाज चेतक का 2901 electric scooter. बात करते हैं अभी नेक्स्ट Highlight पॉइंट के बारे में। Positive पॉइंट बजाज चेतक की इलेक्ट्रिक स्कूटर का है वो है इसकी मोटर। सबसे पहले काफी कस्टमर को तो ये कंफ्यूजन है कि यार बजाज चेतक के नए मॉडल में मोटर कौन सी यूज की है, BLDC है या पहले वाले मॉडल में साइड माउंटेड मोटर मिलती है वही मोटर है या कौन सी है, तो वो कंफ्यूजन भी आपका यहाँ पर दूर होने वाला है। इसीलिए हमने वेबसाइट पर जाकर देखा, काफी पिक्चर्स इन्होंने अपलोड किए, तो वहाँ पर देखने के बाद ये पता चला कि PMSM की साइड माउंटेड हब मोटर आपको देखने को मिलने वाली है, जो कि इस प्राइस में यार बेस्ट से बेस्ट होने वाली है, क्योंकि ओला इलेक्ट्रिक भी ओला की एस वन ईयर में BLDC motor देता है। अगर हम कंपेयर करते हैं PMSM motor and BLDC motor, तो PMSM motor आपको लाइफ काफी अच्छी देती है एंड हीटिंग का इशू भी इसमें देखने को नहीं मिलता, इसलिए बेस्ट होने वाला है। तो काफी जनों का जो कंफ्यूजन था वो भी हमने यहाँ पर क्लियर कर दिया है। एंड वीडियो गाइस आपने यहाँ तक देखा है तो इस वीडियो को भी लाइक करना ना भूलिए, क्योंकि काफी मेहनत से वीडियो बनाते हैं डेली आप सभी के लिए। अगर आपका भी सपोर्ट मिलता है तो हमें भी कुछ अच्छा लगता है। Next positive point highlight point के बारे में बात करते हैं, वो इसकी मेटल बॉडी। अभी काफी कस्टमर बोलेंगे यार इलेक्ट्रिक स्कूटर में मेटल बॉडी की क्या जरूरत है, बिल्ड क्वालिटी की क्या जरूरत है। तो गाइस देखो यार, फायदा आपको स्टार्टिंग में एक दो साल में देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन जैसे जैसे टाइम जाएगा, तीन चार साल हो जाएंगे इलेक्ट्रिक स्कूटर लेने के बाद, धूप में खड़ी होगी तो बॉडी जो इसकी प्लास्टिक की होगी वो सड़ना शुरू होती है। अगर मेटल बॉडी होती है तो जैसे कि आपको पेट्रोल स्कूटर वगैरह होती है वैसा आपको यहाँ पर जो है बॉडी का लुक्स जो है सालों साल आपको चलता रहता है। इसीलिए मैं प्रेफर करता हूँ कि यार मेटल बॉडी की जो लाइफ होती है वो आपको आगे जाकर काफ़ी फायदा देती है। एंड मेरे हिसाब से अभी फिलहाल के लिए ट्रस्टेड कंपनी की इलेक्ट्रिक स्कूटर बजाज ही बिल्ड क्वालिटी में मेटल बॉडी देती है। काफ़ी कम कंपनी है जो इलेक्ट्रिक स्कूटर में मेटल बॉडी देती है। अगर आप लॉन्ग टर्म का सोचोगे तो लुक वाइज आपको यहाँ पर मेटल बॉडी ही बेस्ट होने वाली है। तो गाइस बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट के बारे में, वो है इस इलेक्ट्रिक स्कूटर का looks and user interface. Looks तो आप सभी को पता है बहुत ही अट्रैक्टिव है, कोई भी नहीं कहेगा कि यार ये इलेक्ट्रिक है एंड 96,000 में ये मिल रही है, ये तो कोई भी नहीं कहने वाला है, क्योंकि पहले पहले बजाज चेतक की इलेक्ट्रिक स्कूटर काफी महंगी आती थी, काफी कस्टमर लेते थे बट बोलते थे कि यार बहुत ही महंगी है। सो लुक्स वाइज प्राइसिंग के वाइज आपको यहाँ पर लुक्स काफी अच्छा मिलने वाला है। एंड यूजर इंटरफेस की बात करें तो यूजर इंटरफेस मतलब ये फिजिकल की इसमें देखने को मिलेगी, जैसे कि स्मार्ट फीचर्स नहीं है तो कोई भी फैमिली पर्सन जो इसको लेकर जा सकता है।
विदाउट एनी प्रॉब्लम वो चला सकता है। जैसे आईसी इंजन की स्कूटर आती है पेट्रोल वाली, वैसे इसको जो है चला सकता है। एंड मैं तो कहता हूँ कि यार प्राइसिंग कम होगी चलेगा, फीचर्स कम होंगे चलेंगे, लेकिन मेन बैटरी एंड मोटर जो होती है, मेन कंपोनेंट होता है, उस पर कंपनी का सभी का फोकस होना चाहिए। वो मेरे को दिखता है बजाज चेतक की 2901 मॉडल में। Next and last positive highlight point के बारे में बात करें तो Bajaj Chetak Electric scooter में वो मिलने वाला है, वो है इस इलेक्ट्रिक स्कूटर की service maintenance cost. Maintenance cost मतलब जैसे कि आपको इसमें फीचर्स कम है तो कम सेंसर इसमें यूज होंगे, डिस्प्ले नहीं है तो उसमें भी कॉस्ट कटिंग होने वाली है। एंड इसके जो पार्ट्स है वो भी इतने भी महंगे नहीं होते अगर हम कंपेयर करते हैं ओला इलेक्ट्रिक से, क्योंकि ओला इलेक्ट्रिक जो है नंबर वन पर आती है। जितनी ज़्यादा प्राइसिंग होगी उतने ज़्यादा आपको यहाँ पर पार्ट जो है कॉस्टली होते हैं। तो कंपेयर करें हम दूसरे ईवी से तो इसमें मेंटेनेंस कॉस्ट काफ़ी कम होती है। सर्विस की बात करें तो सर्विस में भी पहले आपको देखना चाहिए कि यार इलेक्ट्रिक स्कूटर लेने के बाद अगर आपको उसमें कुछ भी प्रॉब्लम आता है, सोल्यूशन जल्दी मिलता है तो वो बेस्ट से बेस्ट होता है, अदरवाइज सोल्यूशन नहीं मिलता तो वो इलेक्ट्रिक स्कूटर बंद पड़ने के बाद कुछ भी काम की नहीं होती, आपके दिमाग को पूरा खराब कर देती है। तो मैं तो सबसे पहले कहता हूँ कि आपको सर्विस देखने की यार इलेक्ट्रिक स्कूटर की सर्विस कैसी है। अभी इंडियन मार्केट में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम तो है ओला इलेक्ट्रिक पर ही आ रहे हैं, उनकी सर्विस जो है प्रॉपरली नहीं मिल पा रही है। सो ओला से तो मैं कहता हूँ कि यार बजाज चेतक का 2901 इलेक्ट्रिक स्कूटर बेस्ट है अगर आपका प्लानिंग है इलेक्ट्रिक स्कूटर लेने का, कम प्राइस में नॉर्मल फीचर चाहिए एंड ये कुछ पांच Highlight पॉइंट उसमें होने चाहिए तो आपके लिए ये बेस्ट इलेक्ट्रिक स्कूटर हो सकती है। सो गाइस ये थे कुछ पांच Positive Highlight Point इस इलेक्ट्रिक स्कूटर के बारे में, जो कि काफ़ी कस्टमर बोल रहे थे कि यार इसको लेना सही है या नहीं है। तो आपको क्या लगता है कमेंट करके जरूर से जरूर बताना, और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब और बेल आइकन को ऑल करना ना भूलिए, क्योंकि यहाँ पर मिलेगा डेली आपको एक वीडियो। तो चलिए यार गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।